हाई वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल आज जो टॉपिक है मेरा हो है फेस से रिलेटिव फेस की ब्रॉब्लम से अल्मोस्ट 99% लोग परिशान है सच में परिशान है कोई पिंपल से कोई डाक सरकल से डाक स्पॉट से पिग्मेंटेशन से बहुत सारी चीजें हैं फेस से जिससे सभी परिशान है मैं जो परिशान थी मेली वो थी मैं एक्नी से मेरा ये टी जोन एरिया है फुल लॉन भगा रहता था इतिंग डल स्किन इची इंगिदा शीज बड़ी परिशानती मैं और मुझे संबज नहीं आता था मैं क्या यूज करूं क्योंकि मैं कुछ भी आते होते ही तरह को दूसरे दिन से स्टार्ट मैं परिशानती पता नहीं कैसे 15 दिन पहले मैं ने वह आधारिए उस सचांट की मैं यूज करके देखते हूं मैंने वह यूसकि यूज किया लिटरली अमेज इंग डिन यू तचूड पंदरा दिन से मैं उसको यूज कर रही अब देखने हैं अब देखने हैं अपने सब वनिश हो चुकी है है मेरे स्किन भी मेरे हेल्धी ग्लोइंग हो गही आ और जो फोरेड अगरा जो एकने रहता था वह भी सारा गौन हो गया है तो आप भी उसको ट्राइ किज़ेगा वह अपने बारे में बताओंगी आपको सूट करें तो ही यूज़ करना दरवाज मत करना बालों की समस्या हो मालों से डैमिज है है आपके तो मैं आपको description में की लिंक दे दूँगी उस्लिंक की समस्य आप के पाल आप सिए के बाल नीद्र तो मेरी वीडियो पसंद आए अपको साहि Ray को सब्सक्राइब कीजचे गा और अग। यहां अपको बाल इक्छे अब लिएसे डाले से य्ष रेलेटेट तो आपको दलश पसंद आए of और आप इस और इस ऊइल को यूज करते हैं तो मुझे अपने कमेंट बॉक्स में बताईएगा कि आपको यह और इसके रिजर्ट आपको कैसे मिले हैं अमेजिंग करेगा उसके लिए अमेजिंग रिजर्ट ही मेरे लिए तो बगवान का वर्दान है सच में तो एक बार जरूर यूज कीजिएगा और मैं उस ओयल के बारे में बताती हूं यह स्पॉंसर नहीं है बिल्कुल भी मुझे अच्छा लगाए इसलिए मैं आपसे शेर कर रही हूं बदाम रोगनों स्वीट आलमंड ओयल जो मेरे आखों के सो मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाबाय टेक केर